Nirmala Sitharaman മാധ്യമങ്ങളെ കാണുകയാണ് തത്സമയ സംപ്രേഷണത്തിൽ.
मैम, वैक्सीन को लेके कुछ फैसला हुआ है कि उस पर क्या रेट एप्लीकेबल होगा और जितना अब रेट कट किया गया है जो चार कैटेगरीज में करा है, उससे जो है सरकार के ऊपर कितना बर्डन आएगा या लोगों को कितना बेनिफिट होगा वो?
Um, do you want to answer it and I'll also join in answering?
Vaccines पे पाँच परसेंट जीएसटी की दर अभी है इन पर और वो वही रहेगी। इसमें जो चर्चा का विषय जब हुआ था तो इसमें यह हुआ था कि इसमें केंद्र सरकार ही सारी परचेज कर रही है, पचहत्तर परसेंट कम से कम परचेज कर रही है, उसका जीएसटी भी केंद्र सरकार ही देगी, लेकिन जो जीएसटी का इनकम होगा उसकी सत्तर प्रतिशत शेयरिंग स्टेट्स के साथ होगी, क्योंकि अगर सौ रुपया टैक्स आता है तो सत्तर रुपया इकहत्तर रुपया स्टेट्स को जाएगा और उनतीस रुपया सेंटर को आएगा। सो, उसमें उतना ही रखा गया है और बेसिकली इसमें अब सेंट्रल गवर्नमेंट परचेज कर रही है तो काफी विषय इसमें इस तरह से लिए गए थे।
इसलिए कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट खरीद रही है पचहत्तर परसेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट उसमें जीएसटी भी पे कर रही है, मगर जब लोग गवर्नमेंट की हॉस्पिटल के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट के सप्लाई जो हो रही है पचहत्तर परसेंट का मुफ्त में दिलाया जा रहा है, जनता के ऊपर उसके असर कुछ भी नहीं होगा। रेट कट मतलब नहीं, ये आइटम्स अलग है। आप वैक्सीनेशन के ऊपर जब प्रश्न पूछ रहे हैं, यही है जवाब कि केंद्र सरकार खरीद रही है और केंद्र सरकार पूरे के पूरे जो जितने भी वो खरीद रही है वो मुफ्त में जनता को दे रही है, इसीलिए उसमें जीएसटी का असर कुछ भी नहीं जनता के पास और जनता के ऊपर लगेगी।
Question is enough now. Abhi, you have already asked two. We'll come back to you later if anybody else has a question.
Your, your, your point is that, uh, madam, the that money will be given back to, will go back to, when, when the center is buying, say, for hundred rupees a vaccine and you're paying five percent G S T, then states will also get a, a sizable amount back to their, to their state kitty, right?
It is not sizable amount, Sunil Prabhu.
There is a formula for devolution. As per that formulation, everything that which is collected is first of all divided fifty fifty. Then, then from the center's portion of fifty also, a certain amount goes to the states, resulting in approximately seventy-one rupees for every hundred rupees collected will be with the states, approximately.
But just to emphasize the point which F M had mentioned in the answer to that question is that as far as people are concerned who are coming to get their inoculation done, it is tax-free. So it's not an issue with the people. So they are not paying any tax on it. They are not paying any cost of the vaccine also. It's free for them.
Thank you, friends. With Acha, twenty-six.
No, there's one there, and he had a second question.
Yeah.
Uh, Ma'am, this is Tarun Kalra from Total T V. My question, it's not on the vaccine, uh, लेकिन G S T का जो रेट कट हुआ है उससे केंद्र सरकार की आमदन पर कितना असर पड़ेगा, जिससे कि पता लग सके कि लोगों को कितना फायदा होगा?
मेरे विचार से ये प्रश्न का इतना महत्व इसलिए नहीं है कि ये जो रेट कट किया गया है ये कोई कॉस्ट इम्प्लीकेशन को देख के नहीं किया गया है, ये इसलिए किया गया है ताकि लोगों को सहूलियत मिल सके। तो अब ये इस पर निर्भर करेगा कि कितना लोग इस पीरियड में परचेज करते हैं और उसका कितना फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन आता है, पर वो एक विषय नहीं था और काउंसिल के सामने भी ये विचारधारा से ऐसा फैसला नहीं लिया गया। फैसला सिर्फ इस बात से लिया गया कि अल्टीमेट कंज्यूमर या पेशेंट को किस चीज से सहूलियत मिलेगी, वो कार्रवाई हमें करनी चाहिए।
Your second question, please. <laughs>
Thank you.
Thank you. We close the press conference now. Thank you, friends.
So there you saw, that was the briefing related.
G S T council യോഗത്തിന് ശേഷം ധനമന്ത്രി നിർമ്മലാ സീതാരാമൻ സംസാരിക്കുകയായിരുന്നു. കൊവിഡ് പ്രതിരോധ സാമഗ്രികൾക്ക് നികുതി ഇളവ് ഉണ്ടാകും. വാക്സിന് അഞ്ച് ശതമാനം നികുതി, വാക്സിന് അഞ്ച് ശതമാനം ജി എസ് ടി നിലനിർത്തുമെന്ന തീരുമാനം കൂടി ധനമന്ത്രി പ്രഖ്യാപിച്ചിരിക്കുകയാണ് വാർത്താ സമ്മേളനത്തിൽ.